physics में आप सबका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है colour code for carbon resistor. Carbon प्रतिरोध बच्चों आज आपको पढ़ना है। एक colour code is used to indicate the resistance value of a carbon resistor. Colour code जो है कार्बन प्रतिरोध के प्रतिरोध का मान दिखाता है। ठीक है, किसी भी प्रतिरोध, कोई भी कार्बन प्रतिरोध आपके पास है, रेजिस्टेंस आपके पास है, तो बच्चों उसके कलर को देखकर आप ये बता देंगे कि ये कितने रेजिस्टेंस का है। ठीक है बच्चों, आप उसके कलर को देखकर ही बता देंगे कि ये कितने रेजिस्टेंस का है। ठीक है बच्चों, आपको जो इसको मेज़र करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो बच्चों ये मैंने पहले ही लिख दिया है बच्चों। यहाँ पर जो है बच्चों एक formula, how to remember colour code, किस प्रकार से हम कलर कोड को याद रखें। तो बच्चों एक फॉर्मूला है इसमें, ये है, इसको कैसे पढ़ेंगे, बी बी रॉय, इसका नाम हो जाएगा B B Roy of Great Britain had very good wife. ठीक है, ये जनरली जो है याद करने का फॉर्मूला है, B B, B B Roy of Great Britain had very good wife. ये फॉर्मूला इस प्रकार से बना रखा कि इसमें सारे कलर आपके आगे हैं। ठीक है बच्चों, और सारे कलर आपके पास क्या क्या हैं बच्चों, जो कि आपने पहले ही पढ़ा है। ठीक है बच्चों, ये हाई स्कूल में पढ़ा आपने, V I B G Y O R. ठीक है, ये कलर हैं। ठीक है बच्चों, और इसमें जो है कुछ जो है मिक्स कलर हैं, वो भी हमने आपको इसमें दिए हैं। तो बच्चों आपको ये बताना, ये टेबल इसलिए बनाई गई बच्चों कि ये थोड़ा लिखने में थोड़ा प्रॉब्लम होती है, इसलिए लिख दिया है बच्चों। बी बी रॉय, ये देखो बच्चों, B B Roy of Great Britain had very good wife. अब इसमें क्या लेना बच्चों, एक तो ये बी लेना है, कैपिटल लेना है, ये एक बी ये लेना है, फिर ये बी लेना है, आर लेना है, ओ लेना है, वाई लेना, ऑफ ने लेना है, इस स्मॉल लेटर ने लेना, कैपिटल। ग्रेट में से जी लेना है, ब्रिटेन में से बी लेना है, हेड ने लेना है, इसमें वेरी में वी लेना है, गुड में जी लेना है और वाइफ में डब्ल्यू लेना है। तो ये आगे बच्चों आपके कलर, तो कितना आगे बच्चों, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। ठीक है बच्चों, ये दस आगे। अब यहाँ पर कौन कलर किसका नाम क्या, इसमें दो बी फर्स्ट मारे, तो ये याद रखना पड़ेगा बच्चों। पहले बी को कहते हैं ब्लैक, दूसरे बी को कहते हैं ब्राउन, तीसरे अब अब आर आ गया तो आर तो सब जानते हैं, रेड हो गया। ठीक है ना, O for orange, Hindi meaning तो बच्चों आपको आती होगी, ऑरेंज हो गया। और वाई का मतलब हो गया बच्चों येलो। और यहां पर देखो बच्चों, G for green, B for blue, वी बी फॉर ब्लू और we for violet और जी फॉर ग्रे और डब्ल्यू फॉर वाइट। ठीक है बच्चों, कहाँ से मिले बच्चों? ये सामान्य सूत्र जो हमने लिखा है उससे हमें ये प्राप्त हो गए हैं। अब बच्चों जो हैं वहाँ पर क्या होगा, इस कार्बन प्रतिरोध में जो है पट्टियाँ होंगी, ठीक है, रंग बिरंगी पट्टियाँ होंगी और उन पट्टियों के लिए पहली पट्टी के लिए आपको क्या करना है, केवल नंबर देने हैं। जैसे बच्चों पहला बी है तो इसको जी से जीरो से शुरू करना। मैं लिख दूं बच्चों यहाँ पे, ये पहला बी है तो पहली पट्टी के लिए बच्चों इसको जीरो देना है। ठीक है बच्चों, ब्राउन के लिए कितना देना है, एक देना है। रेड के लिए कितना देना है बच्चों, दो देना है। ऑरेंज के लिए कितना देना है बच्चों, तीन देना है। येलो के लिए कितना देना है बच्चों, चार देना है। पहली पट्टी के लिए बोलो, ग्रीन के लिए जो है बच्चों पाँच देना है, ब्लू के लिए बच्चों छः देना है, वॉयलेट के लिए बच्चों सात देना है, ग्रे के लिए बच्चों आठ देना है और व्हाइट के लिए नौ देना है। हमारे पास हैं दस, लेकिन आर नौ क्यों रहे, क्यों जीरो से शुरू करें। ये पहली पट्टी के लिए देना है। दूसरी पट्टी के लिए भी यही अंक देंगे आप, और तीसरी पट्टी के लिए आप टेन की पावर में देंगे, और चौथी पट्टी के लिए बच्चों आपको उसकी प्रतिशत त्रुटि देनी है, जिसको मैं आगे आपको बता रहा हूं बच्चों। ठीक है, तो बच्चों यही तो लिखा मैंने, ये देखो, ये देखो फर्स्ट रिंग और बैंड, जो पहली पट्टी या घेरा है, इसके बाद क्लियर हो जाएंगे बच्चों। बी के लिए कितना दिया बच्चों, देखो जीरो से शुरू करना, जीरो, दूसरा, दूसरा जो बी है उसके लिए वन दे दिया, दूसरा वन क्या ब्राउन है वो, रेड के लिए दो दे दिया, ऑरेंज के लिए तीन दे दिया, येलो के लिए चार दे दिया, ग्रीन के लिए जी फॉर ग्रीन के लिए पाँच दे दिया, ब्लू के लिए छः दे दिया, वॉयलेट के लिए सात दे दिया, ग्रीन के लिए नहीं, ग्रीन नहीं बेटा, ये ग्रे आ जाएगा, आठ दे दिया, व्हाइट के लिए नौ दे दिया। ये नंबर देने हैं। अगर पहली पट्टी में जो भी होगा, माना पहली पट्टी में रेड है तो उसको कितना दे देंगे नंबर, दो दे देंगे। इसको मैं इसके बाद आपको अब बच्चों दूसरी पट्टी, अब यहाँ पे जो है बच्चों दूसरी पट्टी, दूसरी पट्टी के लिए भी जो है हमने यही देने हैं, यही नंबर देने हैं बच्चों दूसरी पट्टी के लिए भी। ठीक है बच्चों, सेकंड रिंग और बैंड, रिंग और बैंड। ठीक है बच्चों, दूसरी पट्टी अगर लगी है, दूसरी पट्टी अगर लगी है उसमें तो उसको आपने यही देने हैं, दूसरी पट्टी ठीक है बच्चों, दूसरी पट्टी के लिए भी क्या देना है बच्चों आपको, क्या देना है बच्चों, जो पहला बी है उसके लिए जीरो देना है, जो दूसरा बी है उसके लिए एक देना है। ठीक है बच्चों, आर के लिए कितना देना है बच्चों, दो देना है। ओ के लिए आपको क्या देना है नंबर, तीन देना है। वाई के लिए बच्चों आपको क्या देना है, चार देना है। वाई हो गया, वाई के बाद क्या आएगा, जी के लिए आपको पाँच देना है, बी के लिए आपको छः देना है। बी आ गया बच्चों, बी के बाद क्या आएगा, वी, वी के लिए आपको सात देना है, जी के लिए आपको आठ देना है और लास्ट वन इज डब्ल्यू के लिए जो है आपको नौ देना है। बिल्कुल यही अंक जो है आपको दूसरी पट्टी में होंगे तो उसके लिए भी देना है बच्चों आपको। ठीक है बच्चों, ये आपकी दूसरी पट्टी का आ गया। अब है third, third ring, third ring और बैंड। अब तीसरा बैंड भी उसमें होगा, तीसरी पट्टी भी उसमें होगी, ये हो जाएगी तीसरी पट्टी। ठीक है बच्चों, अब बच्चों आपको टेन की पावर देनी है बच्चों। यहाँ देखिए पहला बी है तो उसको टेन रेज्ड पावर जीरो जिसकी वैल्यू एक होती है। दूसरा बी होगा तो उसको ten raised power one दे देंगे। आर होगा तो टेन रेज्ड पावर टू दे देंगे। ऑरेंज होगा टेन रेज्ड पावर थ्री दे देंगे। और येलो होगा टेन रेज्ड पावर फोर दे देंगे। ग्रीन होगा टेन रेज्ड पावर फाइव दे देंगे। ठीक है बच्चों, और अगर बी होगा तो इसके लिए टेन रेज टू पावर सिक्स दे देंगे। ठीक है बच्चों, वी होगा टेन रेज टू पावर सेवन दे देंगे। जी होगा टेन रेज टू पावर एट दे देंगे। और डब्ल्यू होगा टेन रेज टू पावर नाइन दे देंगे बच्चों। ठीक है बच्चों, ये आगे है इसकी तीसरी पट्टी। अब फोर्थ, फोर्थ रिंग और बैंड। ठीक है बच्चों, इसमें आपको त्रुटि देनी है। ठीक है बच्चों, ये है चौथी, अगर चौथी पट्टी भी है उसमें और चौ-, चौथी पट्टी का जो रंग है, ठीक है बच्चों, अब चौथी पट्टी का भी क्या होगा, रंग होगा। अगर गोल्डन होगा पहला, ठीक है बच्चों, अगर गोल्ड होगा सुनहला, ठीक है बच्चों, ये इसको बोलेंगे सुनहला या जो सोने जैसा होगा गोल्ड। गोल्ड के लिए जो प्रति, जो त्रुटि देंगे प्लस माइनस फाइव परसेंट, इसमें आज आपको पाँच परसेंट त्रुटि देनी पड़ेगी। दूसरा है सिल्वर, ये बेटा ये देख लेना सुनहला या कुछ और कहते हैं सिल्वर, ठीक है बच्चों। अगर सिल्वर होगा, चांदी के कलर का होगा, अगर चांदी के कलर का होगा तो आपको इसमें त्रुटि कितनी देनी बच्चों, टेन परसेंट, ठीक है बच्चों। अगर जो है कोई पट्टी नहीं है, यदि चौथी, ये बच्चों यहाँ पर ये दिखाई नहीं दे रहा आपको, देखो फिर बोल दूँ, गोल्ड के लिए कितने देना, plus minus five percent, silver के लिए कितने, प्लस माइनस टेन परसेंट। अगर चौथी पट्टी न हो, चौथी पट्टी अगर है ही नहीं इसमें, ठीक है बच्चों, तो आपको बीस प्रतिशत इसमें त्रुटि देनी पड़ेगी। अब बच्चों जो हैं, मैं आपको एग्जाम्पल के द्वारा इसको समझा देता हूँ, उदाहरण के द्वारा बच्चों। अब उदाहरण के द्वारा आपको मैंने इसे समझाना है, ठीक है बच्चों। अब हमारे पास जो है एक कार्बन प्रतिरोध मैं बना देता हूँ, आप आसानी से समझ जाएंगे बच्चों, इसको बहुत आसान है। ये बच्चों हमारे पास कोई कार्बन प्रतिरोध है, ठीक है बच्चों। बच्चों हमारे पास इतनी पेन है नहीं कि मैं जो है इतनी पट्टियां यहाँ पर बना दूं, ठीक है बच्चों, तो मैं दो पेन का यूज़ करता हूँ, ठीक है। देखो बच्चों, पहली पट्टी जो है इसमें रेड है, ये कार्बन प्रतिरोध है, आप ध्यान से देंगे बच्चों, आप आसानी से आ जाएगा आपको। ये कार्बन प्रतिरोध है। पहली पट्टी, ये पहली पट्टी है, पहली पट्टी रेड है, क्या है बच्चों, ये क्या है, पहले पट्टी, पट्टी रेड है। दूसरी पट्टी भी रेड है, ये देखो ये दूसरी पट्टी होगी। तीसरी पट्टी भी रेड है, ये देखो तीसरी पट्टी होगी। और चौथी पट्टी जो है ये सिल्वर है, ये देखो बच्चों। अब हमने इसका रेजिस्टेंस बताना है, ठीक है बच्चों। इसका क्या बताना बच्चों, हमने रेजिस्टेंस बताना है कि रेजिस्टेंस इसका कितना होगा। तो बच्चों आप ही हमें बताएं, कलर क्या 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 है बच्चों, एक तो रेड है, ठीक है बच्चों। तो रेड के लिए क्या देंगे बच्चों आप, कौन सा अंक देंगे बच्चों, आप देख लीजिए। रेड के लिए दे देंगे, देखो दो, रेड के लिए क्या अंक आता है बच्चों, दो अंक आता है। मैं, मैंने फर्स्ट में नहीं बता दिया बच्चों आपको, यहाँ देखिए फिर बताऊं आपको, इधर देखिए, यहाँ पर देखिए बी के लिए कितना बच्चों, पहला बी जो मैंने आपको बताया है, पहला बी क्या बताया था बच्चों मैंने आपको, पहला बी जो बच्चों ब्लैक बताया है, दूसरा बी ब्राउन, तीसरा रेड है। तो बच्चों रेड के लिए कितना बच्चों, ये देखिए यहाँ पर दो है, ठीक है बच्चों। तो रेड के लिए कितना लिख दूं बच्चों मैं यहाँ पे, रेड के लिए दो, इसके लिए भी दो, इसके लिए भी दो, ठीक है, रेड के लिए दो लिख दिया बच्चों। अब ये पहली पट्टी होगी, ये पहली पट्टी। दूसरी पट्टी में भी क्या है, रेड है, उसके लिए भी आपको नंबर ही देना है, तो उसके लिए भी क्या देंगे, दो। ठीक है बच्चों, अब तीसरी पट्टी भी क्या है, तीसरी पट्टी भी क्या है, रेड। फिर नंबर क्या देंगे बच्चों, अब इसको नंबर नहीं देंगे बच्चों, अब इसको जो है आपको पावर देनी है। ठीक है, ये कितना होगा, टेन रेज्ड पावर टू। ठीक है बच्चों, तीसरी पट्टी में जो है आपको टेन की पावर देनी है, अगर दो होगा तो दो, जीरो होगा तो जीरो। और तीसरी पट्टी, तीसरी पट्टी जो है आपकी है सिल्वर, तीसरी पट्टी आपकी सिल्वर है। सिल्वर के लिए त्रुटि कितनी दी जाती है बच्चों, अभी मैंने यहां पर बताया प्लस माइनस टेन प्रतिशत। अब बताओ बच्चों, अब प्रतिरोध कितना हो जाएगा, आर इज इक्वल टू, पहले और दूसरी पट्टी के लिए अंक लिखते हैं दो दो लिख दिया, तीसरी पट्टी के लिए टेन, टेन, टेन की पावर लिखते हैं, हो गया टेन की पावर टू। ठीक है बच्चों, इतना ओम हो गया ये, और त्रुटि कितनी है बच्चों इसमें, टेन प्रतिशत। ठीक है बच्चों, तो बच्चों ये हो गया इसका प्रतिरोध। तो बच्चों है ना आसान, है ना आसान। आप आसानी से क्या कर सकते हैं, उनके कलर को दे के, कलर को दे के आप क्या कर सकते हैं, उसका रेजिस्टेंस निकाल सकते हैं। अब मैं एक उदाहरण और दे देता हूं। ठीक है बच्चों, एक उदाहरण हमने और दे दिया बच्चों। अब हमारे पास जो है एक कार्बन प्रतिरोध है, एक कार्बन प्रतिरोध इस प्रकार से हमारे पास है। ये बने बुने रहते हैं बच्चों बाजार में। ठीक है बच्चों, आपको कलर दे के जो है सीधे सीधे जो है आपको जितने ओम का प्रतिरोध जिस अप्लायंसेज में जहां पर लगाना है वहां पर आप सीधे सीधे जो है उस प्रतिरोध को लगा देंगे पट्टी को दे के। ठीक है बच्चों, अब बच्चों इसमें मैं पट्टी बना देता हूं। बच्चों मेरे पास कलर इतने तो है नहीं, तो पहली पट्टी, ठीक है बच्चों, पहली पट्टी इसमें पीली है, येलो है, दूसरी वॉयलेट है, दूसरी क्या है बच्चों, ये वॉयलेट पट्टी है। ठीक है, तीसरी पट्टी ब्राउन है, चलो मैं इसको इससे बना देता हूं। तीसरी पट्टी क्या है बच्चों, ब्राउन है। पहली पट्टी येलो होगी, दूसरी वॉयलेट होगी, तीसरी ब्राउन होगी, और चौथी पट्टी जो है, अगर चौथी पट्टी को मैं दिखाना चाहूं तो चौथी पट्टी जो त्रुटि की है वो इसमें गोल्ड है। तीसरी पट्टी क्या है बच्चों, इसमें गोल्ड है। तो बच्चों अब आप अपना आप बताएंगे इसमें। ठीक है बच्चों, पहली पट्टी, पहली पट्टी, पहली पट्टी क्या बताई थी बच्चों, येलो बताई है। ठीक है, तो मैं यहां पर क्या लिख दूं, यहां पर क्या लिख दूं, येलो। येलो के लिए कौन सा, कौन सा नंबर देंगे बच्चों आप, इधर देखिए, अब मैं फिर ऊपर जाता हूं। येलो के लिए कौन सा नंबर देंगे बच्चों आप, यहां देखिए, येलो के लिए नंबर देंगे चार। फिर मैं ऊपर चला जाता हूं, येलो के नंबर कितना दे दिया बच्चों आपने, चार दे दिया, येलो को चार नंबर दे दिया। दूसरी पट्टी क्या है? वॉयलेट। ठीक है बच्चों, वॉयलेट है दूसरी पट्टी, उसके लिए कितना नंबर देना चाहेंगे बच्चों आप? मैं फिर ऊपर जाता हूँ, यहाँ देखो, इसलिए मैंने ये टेबल पहले से बना दिया था। वॉयलेट के लिए कितना देंगे बच्चों आप? सात। ठीक है बच्चों, तो कितना नंबर दे देंगे बच्चों उसको? इसको दे देंगे बच्चों आप सात नंबर। ठीक है बच्चों, ये वॉयलेट हो गया। तीसरा क्या है बच्चों? बी। यहाँ पर बी का जो, यहाँ पर जो बी का मतलब है वो है ब्राउन। बी का मतलब क्या है? ब्राउन। अब ब्राउन के लिए जो बच्चों यहाँ पर लिखा रहेगा, ब्राउन के लिए कितना दे देंगे आप? यहाँ पर देखिए ब्राउन के लिए हमको यहाँ से देखना पड़ेगा। ठीक है, ब्राउन के लिए हाँ ब्राउन के लिए जो पहला ब्लैक हो गया, दूसरा ब्राउन हो गया। ठीक है बच्चों, ब्राउन के लिए दे देंगे बच्चों आप कितना? एक। ठीक है ना बच्चों, ब्राउन के लिए कितना दे दिया बच्चों आपने? एक दे दिया। तीन पट्टी तो आ गई बच्चों। ठीक है, येलो आ गई चार, वॉयलेट आ गया सात, ब्राउन आ गया। अब अगली पट्टी है गोल्ड। गोल्ड अगर इसमें पट्टी है, गोल्ड है जी, गोल्ड। गोल्ड के लिए कितनी त्रुटि देते हैं बच्चों? ये देखो बच्चों, ये देखो कितना लिखा है बच्चों, मैं फिर बता दूं आपको, पाँच प्रतिशत त्रुटि दे देते हैं। तो मैं क्या लिख दूं बच्चों इसमें? प्लस माइनस फाइव। ठीक है बच्चों, अब रेजिस्टेंस बताओ, अब रेजिस्टेंस बताओ, बताओ बच्चों रेजिस्टेंस कितना। पहली पट्टी के लिए भी अंक देंगे, ये हो गया, पहली पट्टी के लिए भी अंक देंगे, दूसरी पट्टी के लिए भी अंक देंगे, और तीसरी पट्टी के लिए टेन की पावर देंगे, टेन की पावर वन। ठीक है बच्चों, और इसके बाद त्रुटि कितनी है? पाँच प्रतिशत, और टेन की पावर वन तो टेन होगी। ठीक है बच्चों, तो इसका रेजिस्टेंस हो गया, ये फोर सेवन है, ये पॉइंट नहीं है बच्चों, ये फोर है यहाँ पर है। ठीक है बच्चों, ये four seven into ten to power one ten हो गया, और प्लस माइनस क्या हो गया? फाइव परसेंट। ठीक है बच्चों, ये जो है बच्चों, ये जो है क्या क्या इसका हमने प्रतिरोध निकाल दिया बच्चों। तो बच्चों इस प्रकार से जो है हम कार्बन प्रतिरोध निकालते हैं, और कार्बन प्रतिरोध के द्वारा हम जो है केवल कलर को देखकर ही ये बता देंगे कि इसका प्रतिरोध कितना है। और आजकल जो है प्रचलन में इन्हीं प्रतिरोधों का प्रयोग किया जाता है। और याद रखने के लिए बच्चों इसमें एक सूत्र है, B B Roy of Great Britain had very good wife. इसमें जितने जितने कैपिटल हैं वो कलर के नाम हैं। ठीक है बच्चों, पहला जो कलर है वो पहला बी वो ब्लैक है, दूसरा बी ब्राउन है, तीसरा रेड है, चौथा ऑरेंज है, पांचवा येलो है, छठवां ग्रीन है, सातवां ब्लू है, आठवां वायलेट है, आठवां ग्रे है, नौवां व्हाइट है। और इनके लिए अंक कहाँ से शुरू करते हैं? जीरो से शुरू करते हैं, जीरो से लेकर नौ शुरू करते हैं। पहली पट्टी और दूसरी पट्टी के लिए जो है हम अंक देते हैं। ये देखो बच्चों, अंक दिया नहीं, चार और सात। तीसरी पट्टी के लिए हम क्या करते हैं, टेन की पावर कितना नंबर है, अगर पहला बी है तो वन, दूसरा बी है तो दो, ठीक है, इस प्रकार से देते हैं। और चौथी पट्टी में जो उसकी प्रतिशत त्रुटि देते हैं। तो बच्चों जो हैं आप इसको जरूर ध्यान से देखेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद बच्चों।